सब्जी रोटी खाकर हो गए हैं बोर, तो एक बार इस recipe को जरूर ट्राई कीजिएगा। आज हम आपके लिए nashta की recipe लेकर आए हैं, साथ ही में चटनी बनाएंगे जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। इसे आप स्टोर करके भी रख सकते हैं और किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। तो चलिए recipe शुरू करते हैं। इस nashta को बनाने के लिए मैंने यहाँ एक कप चावल का यूज किया है। तो ये अनबॉइल्ड राइस है, आप जो भी खाना बनाने के लिए राइस का यूज करते हैं उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ एक कप चावल लिया है और इसका हाफ कप हमें चना दाल लेना है। आप चाहें तो चना दाल की जगह मूंग का दाल भी यूज कर सकते हैं। तो बस इन दोनों को हमें डालना है और इसमें हम डाल देंगे पानी। पानी का जो क्वांटिटी रखिएगा वो बिल्कुल ज़्यादा रखिएगा और इसे हम तीन से चार घंटे के लिए सोक होने देंगे। आप चाहें तो इसे ओवरनाइट के लिए भी सोक कर सकते हैं। बेसिकली चावल और दाल बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो चलिए अब हम इसे साइड में रखते हैं और आगे की तैयारी करते हैं। अब हमने यहाँ एक कढ़ाई लिया है, इसमें हम डालेंगे पके हुए तीन टमाटर। तो आप कोशिश कीजिएगा पका हुआ टमाटर ही इस्तेमाल कीजिएगा, जो लाल लाल होता है ना पका हुआ, उसका इस्तेमाल कीजिएगा। उसके बाद आपको टमाटर को इस तरह से ऊपर से कट लगा देना है। तो इस तरह से कट लगाने के बाद आपको इसमें पानी डालना है और इसे हम बॉईल करेंगे। तो यहाँ देखिए मैंने पानी डाल दिया है। अब हम इसमें डालेंगे एक कप काश्मीरी लाल मिर्च। काश्मीरी लाल मिर्च कम तीखा होता है और इसे कलर बहुत बढ़िया आता है। यदि आपके पास काश्मीरी लाल मिर्च ना हो तो आप नॉर्मल मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नॉर्मल मिर्च थोड़ा ज़्यादा तीखा होता है, इसलिए उसका जो क्वांटिटी रखिएगा कम रखिएगा। तो मैं यहाँ काश्मीरी लाल मिर्च का देखिए इस तरह से डंठल निकाल कर इसमें ऐड करूँगी और इसे हमें 10 मिनट के लिए बॉईल करना है। तो बस कवर लगाएंगे और 10 मिनट के लिए इसे हम बॉईल कर लेंगे। तो यहाँ 10 मिनट हो चुका है और हम चेक कर लेते हैं टमाटर हमारा सॉफ्ट हुआ है या नहीं। तो यहाँ देखिए टमाटर बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। जब हम इस तरह से दबा रहे हैं तो ये सॉफ्ट दिख रहा है। और हम मिर्च को भी चेक कर लेते हैं, मिर्च भी बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। तो अब हम गैस को ऑफ करेंगे और इसे ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद आपको टमाटर के छिलके निकाल लेने हैं। यदि आप छिलके यूज कीजिएगा इसमें तो फिर वो रेसा रेसा रह जाता है, फिर चटनी में मज़ा नहीं आता है। इसलिए हम छिलके हटा लेंगे और इसे ग्राइंडर जार में डालकर अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे। बिल्कुल स्मूथ सा प्यूरी तैयार करना है। तो उसके लिए हम एक ग्राइंडर जार लेंगे और टमाटर और जो मिर्च है उसको डाल देंगे। मेरा अभी टमाटर गर्म है, लेकिन आप ठंडा होने के बाद ही ग्राइंड कीजिएगा। मुझे recipe जल्दी बनाना है इसलिए मैं इसका इस तरह से यूज कर रही हूँ। तो यहाँ मैं टमाटर को डाल दी हूँ। अब मिर्ची को भी डाल देंगे, साथ में जो इसका पानी है उसे भी इसमें डाल देना है और इसका अच्छा सा प्यूरी तैयार कर लेंगे।
तो यहाँ देखिए मैंने टमाटर और मिर्च का बढ़िया सा प्यूरी बनाकर रेडी कर लिया है, बिल्कुल फाइन प्यूरी है। अब हम क्या करेंगे, एक कढ़ाई लेंगे, उसमें हमें दो चम्मच तेल डालना है। तो जो भी आप खाना बनाने के लिए तेल का इस्तेमाल करते हैं उसका ही यूज कीजिएगा। साथ ही में हम डालेंगे आठ से दस कलियां लहसुन की, जिसे कि हमने बिल्कुल क्रश कर लिया है, मतलब बारीक काट लीजिए, उसके बाद इस्तेमाल कीजिए। इसका हल्का सा कलर चेंज होने दीजिए, उसके बाद हम इसमें इस्तेमाल करेंगे प्याज। तो पहले हम इसे मिक्स कर लेते हैं। अब इसका कलर हल्का चेंज हो गया है तो हम इसमें ऐड करेंगे एक मीडियम साइज का प्याज जिसे हमने बारीक काट लिया है। ज़्यादा प्याज का यूज नहीं करना है, बस एक छोटा प्याज का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है इस चटनी में, तो इसका इस्तेमाल जरूर कीजिएगा। इस लहसुन और प्याज की वजह से बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। तो बस इसका भी हम हल्का सा कलर चेंज कर लेंगे। और अब इसमें ऐड कर देंगे नमक। तो नमक हमेशा स्वाद के अकॉर्डिंग ही इसमें ऐड करें। तो यहाँ देखिए प्याज का कलर चेंज हो गया है, तो हमने जो टमाटर और मिर्च की प्यूरी तैयार करके रखी है इसमें ऐड कर देंगे और बिल्कुल इसे अच्छे से पकाएंगे। यहाँ जो ग्राइंडर जार में थोड़ा सा प्यूरी लगा हुआ है उसमें हम पानी ऐड करके इसमें डाल देंगे। इस चटनी को बनाकर आप फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं और इसे किसी भी चीज़ के साथ, चाहे आप मोमोज के साथ खाइए या फिर आप चाउमीन के साथ या मैगी के साथ या डोसा के साथ, किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच काली मिर्च पाउडर। तो एक छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर डाल दीजिए, एक चम्मच सीजनिंग डाल दीजिए। इन सारी चीज़ों की वजह से इसमें बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। आधा चम्मच चीनी का यूज करेंगे। ये सारे चीज़ों को, सारे फ्लेवर को बैलेंस करता है, तो इसलिए आपको हाफ चम्मच चीनी का यूज करना है। और दो चम्मच हम टमाटो केचप यूज करेंगे। जब इस तरीके से इस चटनी को बनाइएगा तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। इसे आप चाहें तो पिज़्ज़ा सॉस की तरह यूज कर सकते हैं या फिर शेजवान चटनी की तरह, बिल्कुल उसी तरह का इसमें फ्लेवर है और ये मार्केट जैसा ही बिल्कुल आपको टेक्सचर और देखने में लगता है। तो इसका आप देख सकते हैं कंसिस्टेंसी कुछ इसी तरह से रखिएगा, बिल्कुल स्मूथ टेक्सचर है। तो हमारा जो चटनी है ऑलमोस्ट डन हो चुका है। तो आप इसे एक बार ज़रूर टेस्ट कर लीजिएगा कि इसमें नमक या फिर जो हमने सीजनिंग का यूज किया है वो कम है या ज़्यादा है। तो एक बार मैं इसे चेक कर रही हूँ तो मुझे थोड़ा नमक कम लग रहा है, तो मैं आधा चम्मच नमक इसमें और ऐड करूँगी। साथ ही में हम ऐड करेंगे एक चम्मच डार्क सोया सॉस। तो हमारा ये जो चटनी है बिल्कुल बनकर अभी रेडी हो गया है, क्योंकि ये सारी चीज़ हमने ऐड किया है जिसकी वजह से ये चटनी जो है बिल्कुल मार्केट स्टाइल में बनकर रेडी हो जाता है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो बस यहाँ हमने सारी चीज़ों को मिला दिया है। तो इसे हम दो मिनट के लिए और इसी तरह से बॉयल आने देंगे इसमें।
यहाँ चटनी बनकर रेडी हो गया है तो अब हम गैस को ऑफ करेंगे और इसे साइड में रखेंगे। तो यहाँ हम चावल और दाल को चेक कर लेते हैं। तीन घंटे हो चुके हैं और ये दाल और चावल दोनों अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। आप चाहें तो इसे रात भर के लिए भिगो कर रख सकते हैं ताकि ये जो चावल और दाल है बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा और स्मूथ पेस्ट बनकर रेडी होगा। तो इसे मैंने तीन पानी से अच्छे से वॉश कर लिया है। उसके बाद एक ग्राइंडर जार में इसे डालेंगे और थोड़ा सा पानी ऐड करके इसे बिल्कुल फाइन सा पेस्ट बनाकर रेडी कर लेंगे। तो ज़्यादा पानी ऐड मत कीजिएगा क्योंकि ये जो nashta बनेगा ना ज़्यादा पतला रहेगा तो फिर अच्छे से नहीं बन पाता है। तो चलिए अब हम इसे ग्राइंड कर लेते हैं। तो यहाँ देखिए इसका जो टेक्सचर है कुछ इसी तरह से होना चाहिए। ये ना तो ज़्यादा पतला है और ना ही ज़्यादा गाढ़ा है, तो कुछ इसी तरह का टेक्सचर आपको रखना है। तो अब देख सकते हैं बिल्कुल स्मूथ है। तो अब हम इसे क्या करेंगे, एक बोल में ट्रांसफर कर लेते हैं। अभी हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद के अनुसार नमक और पिंच भर हल्दी पाउडर। ज़्यादा हल्दी पाउडर का यूज मत कीजिएगा, बस पिंच भर कलर के लिए मैं यहाँ यूज कर रही हूँ। आप चाहें तो इसमें साबुत जीरा भी आधा चम्मच ऐड कर सकते हैं, ये टोटली ऑप्शनल है, लेकिन मैं केवल नमक और हल्दी का ही यूज कर रही हूँ। उसे डालने के बाद आपको अच्छे से इसे फेंट लेना है, बिल्कुल एक ही डायरेक्शन में इसे अच्छे से फेंट लीजिएगा। तो हमारा बैटर बिल्कुल रेडी है बनने के लिए। तो चलिए अब हम इसे बनाते हैं। इस nashta को बनाने के लिए मैंने यहाँ नॉन स्टिक तवा का यूज किया है। इस पे हमें दो से तीन बूंद तेल डालना है। उसके बाद इस पे पानी का छींटा लगाना है और फिर इसे कोई कपड़े से या टिश्यू पेपर से अच्छे से पोंछ लेना है। पोंछने से क्या होगा कि तेल हमने इसी पर्पज से डाला है ताकि जब हम इस पे बैटर को डालें तो वो नीचे चिपकेगा नहीं, और पानी का छींटा इसलिए लगाते हैं जिससे कि ये तवा ठंडा रहे, मतलब हल्का गर्म होना चाहिए, तभी आपका ये nashta बिल्कुल बढ़िया सा हल्का क्रिस्प बनेगा। मतलब ये पूरी तरीके से क्रिस्प नहीं होता है, लेकिन हल्का क्रिस्प रहेगा। जब इसे गरम-गरम खाइएगा बहुत ही अच्छा लगता है। तो बस आपको बैटर को डालना है और इसे फैला देना है। ज़्यादा डोसा की तरह नहीं फैलाइएगा, बस हल्के हाथों से इसे फैला दीजिएगा। और इसका साइज आप अपने अकॉर्डिंग छोटा या बड़ा रख सकते हैं। तो बस देखिए एक साइड से ये हल्का सा देखेंगे कि बिल्कुल जालीदार हो जाता है और नीचे से ये बिल्कुल क्रिस्प रहेगा। तो यहाँ देख सकते हैं इसमें आपको जालीदार सा दिख रहा होगा, होल होल सा दिख रहा होगा। उसके बाद आपको थोड़ा सा तेल इसके ऊपर डालना है और इसे दोनों साइड से हम सेंक लेंगे। मतलब एक साइड से देखिए यहाँ हमारा सिक चुका है, तो दूसरा साइड भी हम हल्का सेंक लेंगे जिससे इसमें कच्चापन ना रह सके। तो यहाँ हमारा nashta बिल्कुल अच्छा सा रेडी हो चुका है। तो इसी तरह से हम बाकी नाश्ते को भी बनाकर रेडी कर लेंगे।
तो यहाँ देख सकते हैं मैंने दूसरा nashta भी डाला है और इस पे कितना जालीदार बनकर दिख रहा है। तो लीजिए, हमारा बिल्कुल बढ़िया सा nashta बनकर रेडी है। डेली डेली सब्जी रोटी खाकर बोर हो जाते हैं तो इस तरह से आप बनाकर ट्राई कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ मेरी आज की recipe आपको पसंद आई होगी। पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक कीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पेज को फॉलो कीजिए, इंस्टाग्राम को भी फॉलो कर सकते हैं। फिर मिलेंगे किसी और नए recipe में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।